दोस्तों, अगर आपको हमारे चैनल से जुड़ना है तो नीचे रेड कलर का आपको सब्सक्राइब दिख रहा होगा, इस पर आप लोगों को दबाना है। उसके बाद बेल आएगी, बेल पर भी दबाना है, फिर तीन ऑप्शन दिखेंगे, ऑल वाले ऑप्शन पर दबा लेना है। बस आप चैनल से आप जुड़ गए हैं, अब हर जानकारी आपके पास हमारी।
नमस्कार दोस्तों, all India anganwadi news channel की आज शाम की सच्ची खबरों में आप सब भाई बहनों का स्वागत है। पंद्रह बड़ी खबरें हैं जिनमें कई सरकारी आदेश कई राज्यों से लगे हुए हैं, तो पूरा वीडियो सभी राज्यों के भाई बहन देख करके जाएंगे। एक एक करके सभी खबरों को आप लोग देख करके जाना, आप लोगों को बहुत कुछ जानकारी मिलेगी। आज शाम की खबर को आप सब भाई बहन लाइक कर दीजिए और दिन के जो तीन वीडियो पहले दिए जा चुके हैं, सुबह सात बजे, सुबह ग्यारह बजे, दोपहर तीन बजे, कौन कौन से भाई बहन है जिन्होंने वो तीनों वीडियो देखे हैं, अगर देखे तो कमेंट जरूर करिएगा। साथ ही बता दें, ये शाम का वीडियो आप लोग देखिए, इसमें बताना चाहेंगे 25 तारीख को यह लेटर जारी हुआ है, दिल्ली में जारी हुआ है। दिल्ली में ऑफिस से ऑर्डर एक आया है। ये ऑर्डर इसलिए है कि जहां कहीं भी आंगनबाड़ी जो एरिया है, यानी आंगनबाड़ी के जो केंद्र हैं जहां नहीं खुले हुए हैं, वहां के जो लाभार्थी होंगे उस वाले एरिया में नए आंगनबाड़ी केंद्रों को खोलने को लेकर के लेटर है। लेकिन खोलने से पहले सावधानियां क्या बरतनी है, जो है एक्चुअल में इस मैटर को लेकर के लेटर जारी हुआ है। तो यहां पर कहा जा रहा है कि जो सीडीपीओ लोग हैं वो लोग अपना पहले से रिव्यू भी कर लें, यानी वहां पर देख लें और जानकारी इस फॉर्मेट पर उनसे मांगी जा रही है। इसमें लिखा है the proposal for relocating और opening new anganwadi may be sent after careful review by the CDPO with following information in prescribed format. तो यहां पर यह फॉर्मेट भी दिया हुआ जिसमें serial number, name of the project, name anganwadi centre name, total covered जो है पॉपुलेशन और साथ ही total uncovered population, vicinity of anganwadi और साथ ही लिखा हुआ है आंगनबाड़ी सेंटर इफ एनी, यदि कोई होगा तो भरा जाएगा। और एक और ये प्रारूप है, इसमें लिखा है number of anganwadi to be closed और number of anganwadi to be relocated और प्रपोज्ड वगैरह, यानी कि न्यू आंगनबाड़ी सेंटर। तो इन पूरा यानी पूरा डाटा है, नए भवन जो भी है उनका, जो बंद हो चुके हैं वो भवन, जो चल रहे हैं वो सब भवन, तो इन सबके मैटर को लेकर के ये लेटर आया है। तो ये सब कहा जा रहा है कि जो खोलने को लेकर के जो आदेश है, पहले एक बढ़िया अपना सीडीपीओ लोग रिव्यू भी कर लें, जो भी जहां जहां आंगनबाड़ी सेंटर जहां जहां कहीं भी अपने एरिया में है उनकी ओपनिंग को लेकर के। तो फिलहाल के लिए आगे चलते इस मैटर को लेकर के चार तारीख यानी चार दिसंबर तक के लिए सभी जितने भी सीडीपीओ हैं दिल्ली के उन सबको लेटर गया है कि आप लोग इस मैटर पर, इस प्रारूप पर सूचना भर करके दीजिए। तो जहां कहीं भी केंद्र छूटे होंगे तो उनके लिए कुछ ना कुछ प्रावधान होगा। फिलहाल के लिए आगे देख लीजिए। और वैसे भी जानते हो जो केंद्र भी बनने हैं तमाम राज्यों में, केंद्र को निर्माण को लेकर के भी लेटर निकल रहे हैं बहुत पहले से। आगे देख लीजिए, डीएम के सख्त आदेश के बाद जो है यहां पर एक घोटाला देखने को मिला है। कहने का मतलब है ड्राई राशन वगैरह में घोटाला हुआ है और ये उत्तर प्रदेश का मामला है। उत्तर प्रदेश यानी कुशीनगर जिला है उत्तर प्रदेश का, यहां पर एक खिड़किया पड़ता है, वहीं का विशुनपुरवा एक ब्लॉक है, वहीं पर पडरी और पिपरपाती वगैरह कुछ नाम से गांव है, यानी पडरी पिपरपाती ये एक गांव का नाम है और ब्लॉक का नाम इनका विशुनपुरा है और साथ ही साथ खिड़किया वगैरह शायद इनका ब्लॉक वगैरह शायद या वहीं का क्षेत्र होगा और कुशीनगर वगैरह जो जिला है। यहां पर जो आंगनबाड़ी बहन भी इस घोटाले से काफी परेशान है। घोटाला किया गया है समूह के द्वारा। इसमें साफ लिखा है कि इस आदेश के बाद भी जो है पडरी पिपरपाती ग्राम सभा में आए ड्राई राशन को कोटेदार के पास से स्वयं सहायता समूह द्वारा उठाने के बाद भी उस राशन को बिना आंगनबाड़ी कार्यकर्ती को सूचना दिए ही बेच दिया गया है। इससे साफ जाहिर होता है कि इस ग्राम सभा में डीएम के आदेश का कोई प्रभाव इन समूहों पर, कर्मचारियों पर नहीं पड़ रहा है। उक्त जो है घपले के बाबत भाजपा जिला अल्पसंख्यक मोर्चा के जिला उपाध्यक्ष इकबाल अहमद ने मुख्यमंत्री पोर्टल पर शिकायत भी दर्ज कराई है। देख लीजिए घोटाला, पोषाहार आता था तो आंगनबाड़ी चोर थी, लेकिन अब कच्चा राशन आ रहा है तो समूह वाले जिनकी जिम्मेदारी है कि केंद्रों पर पहुंचाएं फिर आंगनबाड़ी उसका वितरण करें, तो वो पहुंचा ही नहीं रहे। कहीं कहीं पहुंचा रहे हैं तो कम कम तोल करके दे रहे हैं और क्योंकि खुला है तो थोड़ा थोड़ा सब में कम करते जा रहे हैं, कहीं कहीं जो है पूरा का पूरा बेच दे रहे हैं। ये मैटर आ रहा है, इस मैटर को लेकर के काफी दिक्कतें फिलहाल के लिए शिकायत विकायत की गई। अब देखो क्या होता है, आगे देख लीजिए, आगे चलते हैं। एक ये सरकारी आदेश लगा हुआ हमारे पास, ये आया है मुख्य विकास अधिकारी के द्वारा जनपद जो आपका संभल है वहां से इन्होंने भी एक आदेश निकाला है। इनका कहना है कि निदेशक बाल विकास सेवा पुष्टाहार विभाग उत्तर प्रदेश लखनऊ की पत्र संख्या पड़ी हुई है, जो आपका 20/11/2020 को एक लेटर निकला था, जो प्रदेश की बाल विकास परियोजनाओं में संचालित आंगनबाड़ी केंद्र, मिनी आंगनबाड़ी केंद्रों पर अनुपूरक पुष्टाहार की आपूर्ति में सूखे राशन को राज्य आजीविका मिशन के माध्यम से संचालित स्वयं सहायता समूहों से वितरण करने के आदेश निर्गत किए गए हैं, इससे संबंधित है तथा जनपद एवं विकास खंड स्तर पर प्रशिक्षण कराने जो है संबंधी निर्देशों के लिए आच्छादित है। तो ये प्रशिक्षण कार्यक्रम वगैरह के लिए आदेश आया है, ये 25 तारीख को ही निकला है जनपद संभल में। और आंगनबाड़ी बहनें जितनी भी हैं ब्लॉक लेवल पर आप लोगों का प्रशिक्षण प्रशिक्षण कराया जाएगा और इसमें और भी लोग आएंगे, गोदाम प्रभारी हैं, ब्लॉक की आंगनबाड़ी बहनें हैं और साथ आपकी जो समूह वमूह की महिलाएं होंगी, ब्लॉक मिशन वाले वो भी आएंगे, खाद्य सुरक्षा अधिकारी भी आएंगे और बाल विकास परियोजना अधिकारी भी रहेंगे। तो 28/11 को, कल 28 तारीख है ना, तो कल 28 तारीख को आपका संभल जिले में ब्लॉक पर यह मीटिंग भी फिक्स कर दी गई है। तो आप लोगों को बताना हम ये चाहते हैं कि इसको देखिए और समझिए कि आप लोगों के जो कच्चे राशन वितरण में समस्याएं आ रही हैं उसमें प्रशिक्षण नहीं मिला है तो लोगों को पता नहीं किसका काम क्या है और मौखिक रूप से अधिकारी भी काम करवा रहे हैं। ड्राई राशन वितरण में यहां पर देखिए 12/11 से लेकर के 23/11 तक इसकी समीक्षा वगैरह, कोटेदार को जो है एफसीआई से ड्राई राशन उठान की स्थिति क्या है, यही सब लिखा हुआ है। स्वयं सहायता समूहों को कोटेदारों से सूखा राशन उठान में आ रही जो समस्याएं हैं उनका निदान और ऐसे आंगनबाड़ी केंद्रों को स्वयं सहायता समूह से आपूर्ति में आ रही बाधा यदि कोई आ रही है तो प्रशिक्षण सत्र में नई व्यवस्था का भली भांति जो है उसको बताया जाएगा। तो व्यापक प्रचार प्रसार भी होगा, यह सब इसमें बोला जा रहा है। तो आप लोग यहां पर ध्यान दीजिएगा।
पांच बारह दो हजार बीस की तैयारी की समीक्षा। आगामी ड्राई राशन जो है वितरण तिथि लिखी हुई है पांच बारह दो हजार बीस, यानी अगले महीने। अभी तो जो आप लोगों का बांटा वो अक्टूबर का था ना, नवंबर में, नवंबर का जो होगा वो दिसंबर की पांच तारीख को बांटा जाएगा, यानी पांच तारीख से पहले। तो अगले माह का भी बहुत जल्द बंटना है और फिलहाल के लिए पिछले माह का तो आप लोगों ने बांटा है। अट्ठाईस तारीख को संभल में मीटिंग वीटिंग फिक्स है। आगे देखिए एक और मैसेज आया, सीडीपीओ इस पे लिखा हुआ है श्रीमान बाल विकास परियोजना अधिकारी, और ये कुशीनगर जनपद से आया है। इसमें लिखा हुआ है कि जो है ससम्मान निवेदन है कि प्रार्थनी निर्मला शायद गोठ लिखा हुआ है, आंगनबाड़ी कार्यकर्ती विजयपुरा से हैं और उत्तर पट्टी से हैं। ग्राम प्रधान संघ हौसला पोषण, इनके खाते में पैसा जब भी आता है तो प्रधान जो है निकाल करके रख लेते हैं। आज तक जो उनका कहना है यहां पर कुछ भी उनको नहीं दिया है, बर्तन भी नहीं दिया, ऐसे शायद कुछ लिखा हुआ है, या पैसा नहीं दिया, सारा पैसा निकाल कर खुद ही रख लेते हैं। ये आप देख लीजिए ऐसे शोषण हो रहा है। ऐसे और सरकार भागीदारी करवाए और कभी प्रधानों के खातों में कभी उनके खातों में पैसे भेजे। जितनी ज्यादा भागीदारी उतना ही ज्यादा विवाद और शोषण बढ़ता है। तो यहां पर हमारा विभाग है, हमारे सब कुछ है, और फिर भी पैसे इधर उधर से मिल रहे हैं तो काफी दिक्कतें आती हैं इधर उधर में, तो काफी जगह बंदर बांट भी हो जाता है। आगे देख लीजिए समाहरणालय पटना से भी एक खबर ये निकल के आई है, आदेश भी ये आया है। इसमें क्या है जरा देखिए, कहा जा रहा है कि विशेष सचिव समाज कल्याण विभाग बिहार पटना के पत्र संख्या पड़ी हुई है चौबीस ग्यारह, इसके द्वारा निर्देश दिया गया है कि आंगनबाड़ी केंद्रों से उपलब्ध कराई जाने वाली सेवाओं यथा सूखा राशन वितरण, लाभुकों के खातों में डीबीटी अंतरण और ईसीसीई संबंधी कार्य, वृद्धि अनुश्रवण एवं होम विजिट, इसकी जांच के लिए आंगनबाड़ी केंद्र से जो है कम से कम पांच लाभुकों के आवास पर पहुंचकर उनसे उपरोक्त सेवाओं की उपलब्धता के बारे में जो है यहां पर पूछा जाएगा। और यह जांच कार्य 25 तारीख को प्रातः आठ बजे से प्रारंभ करते हुए अपराह्न पांच बजे तक जांच जो है पूरी कर मुख्यालय को रिपोर्ट वगैरह भी दी जाएगी। तो परियोजनाओं के सब नाम लिखे हुए हैं और जो भी वहां की परियोजनाएं हैं उनके द्वारा निरीक्षण यहां पर सब किया जाएगा। तो ये सब आप देख लीजिए, ऐसे किया जा रहा है। जो भी आप लोगों को योजनाओं के तहत लाभ मिलता है लाभार्थियों को, उनके वहां जा जा करके पूछा जाएगा। आगे देखिए इसमें क्या लिखा हो, कहा जा रहा है कि संलग्न ये जो पत्र है आपके साथ, अनुपालन इसका सुनिश्चित किया जाए और जहां पर बाल विकास परियोजना पदाधिकारी अतिरिक्त प्रभार में है, विधि व्यवस्था कार्य में प्रतिनियुक्ति या अवकाश में है, वहां वरिष्ठ महिला पर्यवेक्षिका निरीक्षण करेंगी। उपरोक्त आवंटित परियोजनाओं में आंगनबाड़ी केंद्रों से उपलब्ध कराई जाने वाली सेवाओं की जांच कर जांच प्रतिवेदन जो होगा वो निम्नांकित जो वेब लिंक वगैरह दे दी गई है, पच्चीस ग्यारह दो हजार बीस को शाम पांच बजे तक दे देंगे। तो ये सब हुआ होगा पच्चीस तारीख को। लेटर मेरे पास काफी लेट आया है बिहार पटना से। ये आप खुद ही सोच लीजिए आप लोग, हम क्या कहें, देख लीजिए चौबीस तारीख को लेटर निकला था, ठीक है, अभी हम आपको लेटर दिखा रहे हैं। देखो चौबीस तारीख को लेटर निकला हुआ है, अब पच्चीस तारीख को ये काम जो भी कार्यक्रम है वो प्रस्तावित है। अब आप सोचिए एक दिन पहले लेटर निकलेगा तो ये काम कैसे इतनी जल्दी हो पाएंगे, जानकारियां मिल पाएंगी। और उसको छोड़िए, ये देखिए एक और लेटर मेरे पास आया है, संचालनालय महिला एवं बाल विकास मध्य प्रदेश से। मध्य प्रदेश भोपाल से एक लेटर आ चुका है, 24 तारीख को यह लेटर जारी हुआ है और किस संबंध में है, 25 तारीख के कार्यक्रम के संबंध में है। यानी काफी दिक्कत होती है कि 24 तारीख को आप लेटर जारी करते हो और 25 तारीख को वो कार्यक्रम होना है, जमीन स्तर पर होना है। तो सबसे बड़ी बात तो यही है, जमीन स्तर पर कैसे उन चीजों के बारे में आंगनबाड़ी को एक ही दिन में या रात भर में अपडेट मिल जाएगा। महिलाओं के विरुद्ध हिंसा की समाप्ति हेतु जो अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है 25 नवंबर को, उसके संबंध में 24 तारीख को एक दिन पहले बस लेटर निकला था। अब आप देख लीजिए, कार्यक्रम भी हो गया, तारीखें भी चलेंगी और हमारे पास तो काफी लेट भी पहुंचा है। फिलहाल इनके बारे में मैंने पहले भी दिखा दिया था, लेकिन फिर भी लेटर अगर निकलने हैं किसी कार्यक्रम को लेकर तो कम से कम 3 या 4 दिन पहले तो एटलीस्ट निकलने चाहिए। तो फिलहाल के लिए आप यहां पर देख लीजिए, महिलाओं के साथ जो है जो भी ये मैटर कुछ आए हैं, इसको आप लोग पढ़ सकते हो तो पढ़ लीजिए। कुछ चीजें जैसे बच्चों एवं जो यहां पर महिलाएं हैं उनके विरुद्ध हिंसा वगैरह अस्वीकार है और इसकी रोकथाम संभव और इसे अवश्य जो है रोकना चाहिए, ऐसे सब लिखा हुआ है। तो इसके बारे में सब यहां पर लिखा, लेकिन फिर जो भी था वो आप लोगों का कार्यक्रम हो गया, तो अब हम इसको पढ़ने वाले नहीं है। फिलहाल इतना तो आप सब जानते हो, मैंने हेडिंग बता दी है, बाकी तो आप खुद ही समझदार हो। आगे देखिए एक मैसेज ये आया था, सुधांशु भैया नमस्ते, जिला इनका मैनपुरी है, ब्लॉक वगैरह सुल्तानगंज है, यहां से आंगनबाड़ी बहन है, समूह के द्वारा उनका कहना है वितरण हो रहा है, रोज रोज झगड़ा होता है, बच्चे का नाम रजिस्टर पर नहीं है तब भी लाभार्थी के माता पिता डंडे लेकर के समूह और आंगनबाड़ी को परेशान करते हैं, ऐसा इनका कहना है। तो अगर नाम नहीं है तो भाई वो क्यों आते हैं? मतलब अगर लाभार्थी की श्रेणी में है तो नाम होना चाहिए, लाभार्थी की श्रेणी में है और उनका नाम नहीं है तो ये आपकी मान लीजिए गलती है, अगर आपने नहीं चढ़ाया होगा। अगर वो हैं छोटे, उनके घर में लाभार्थी है तो आपको नाम देना चाहिए। राशन नहीं आता है, कम आता है तो वो समूह की जिम्मेदारी कि वो अपना पूरा लाएं, मांग पत्र अपना सौंपे, जितना कम आया उसका आगे का मंगवाएं। तो ये सब चीजें अपना देख लीजिए फिलहाल के लिए। और ऐसे मैटर हर जगह आते हैं, तो अगर फिर भी लाभार्थी परेशान करता है तो आप अपनी शिकायत करिए, अपना शिकायत पत्र अपने विभाग को मन हो उनको सौंप दीजिए, बाकी तो आपके फिर है ही, चाहे शिकायत पोर्टल पर करिए या फिर अपना जाकर के कहीं कार्यालय में अधिकारी को कर दीजिए। एक मैसेज ये देख लीजिए आया है, यहां पर भी आंगनबाड़ी बहन है, हरदोई ब्लॉक वगैरह बिलग्राम वगैरह से रेता देवी बहन, तो ये देख लीजिए हरदोई जिला है और बिलग्राम वगैरह ब्लॉक है इनके वहां पर, वहीं से ये आ रही हैं। तो फिलहाल के लिए आगे देख लीजिए, ये एक मैसेज आया है, आंगनबाड़ी केंद्र है और यहां पर आंगनबाड़ी बहन विमलेश तिवारी है, इनके वहां पर भी ये कार्यक्रम वगैरह किए जा रहे हैं, झांसी वगैरह से हैं। साथ ही एक ये आंगनबाड़ी बहन है और इनका ये औरैया से है, उत्तर प्रदेश में पड़ता है, और अचानकपुर वगैरह से गहलोत सिंह ऐसे कुछ लिखा हुआ है। तो फिलहाल आगे चलते हैं, ये एक मैसेज आया, सिर्फ गेहूं चावल है दाल नहीं है, ऐसे लिख करके बस भेजा बहन ने। फिलहाल इन्होंने नाम वाम कुछ भी अपना लिखा नहीं है। और आगे देखिए एक ये मैसेज है, जो इनका मिर्जापुर है वहां पर राशन वितरण किया जा रहा है समूह की महिला के द्वारा, ये देख लीजिए। साथ ही ये देख लीजिए यहां पर जो राशन वितरण हो रहा है बस ऐसे ही राशन लगा हुआ, ऐसे ही भर भर के बस ऐसे ही दिया जा रहा है, ना पैकिंग है ना कुछ है। साथ ही एक ये मैसेज आया हुआ है, यहां पर रायबरेली से ये मैसेज है, मालती सिंह बहन है, इनके वहां पर भी कच्चे राशन का वितरण देख लीजिए सब अच्छे तरीके से पैकेजिंग के साथ में किया जा रहा है। साथ ही आंगनबाड़ी सुधा बहन है, इन्होंने भी अपना घर घर जाकर के वितरण वगैरह किया है। लाभार्थी को देख लीजिए पैकेजिंग भी पकड़ाई गई है। आगे देख सकते हो इनके द्वारा और भी कुछ तस्वीरें हैं, दाल वगैरह भी नीचे रखी हुई है। फिलहाल के लिए आगे ये देख लीजिए एक और फोटो आई है, उत्तर प्रदेश के प्रयागराज से सीमा चौधरी बहन है, उन्होंने भेजा हुआ है। ये उनके वहां पर भी राशन इस तरह से पैक किया जा रहा है। फिलहाल मुझे गेहूं ही गेहूं दिखाई दे रहा है, चावल का कहीं नामो निशान नहीं नजर आ रहा, ना ही मुझे दाल दिखाई दे रही है। पता नहीं आखिर ऐसा क्यों है। इसमें लिखा हुआ है, ऑल इंडिया चैनल पर दिखाएं तो चैनल पर दिखा दिया गया। साथ ही एक ये मैसेज देख लीजिए, इटावा से आया है, समूह की महिलाओं के साथ में जो है ये राशन वगैरह वितरण किया जा रहा है, ये आप देख सकते हो। तो अच्छा है, समूह ने भी अपना हाथ बंटवाया राशन वितरण में। तो आगे चलते हैं, यहाँ पर ये बहन जो थी इनका नाम निर्मला देवी बहन है। साथ ही एक ये मैसेज आया है ऑल इंडिया चैनल पर, इसको दिखाएं, इनका वीडियो मैंने पिछले वीडियो में लगा दिया था। और ये बहन है रजवाना शायद बेगम बहन और फतेहपुर वगैरह से थी। साथ ही बिजनौर से एक ये आंगनबाड़ी बहन है, इनका भी मैसेज आया हुआ है, अनिरुद्ध चौधरी के नाम से नंबर से हुए भाई का। और यहां से भी एक कच्चे राशन वितरण की फोटो है। साथ ही एक ये देख लीजिए, ये आंगनबाड़ी बहन है, शायद कोषाध्यक्ष प्रेमा देवी लिखा, बहुत से इसमें नाम पड़े हुई हैं। तो फिलहाल फिलहाल आंगनबाड़ी कार्यकर्ती किरण देवी बहन है और ये तस्वीर उन्होंने अपना भेजी हुई है। फिलहाल आगे चलते ये देख लीजिए, एक और आया है फोटो, राशन वितरण का ही है और यहां पर प्रयागराज से ये है। फिलहाल के लिए कार्यकर्ती का नाम शायद रोशन आरा, उन्होंने ऐसे ही लिखा हुआ है। तो ये देख लीजिए 27 तारीख को वितरण इनके यहाँ पर भी कराया गया है। साथ ही एक ये मैसेज है, नुसरत जहां बहन है उनके द्वारा भेजा गया है, कच्चे राशन का वितरण कुछ इस तरीके से उनके वहां मुरादाबाद वगैरह से है, उनके वहां भी हुआ है। मुड़ा पांडे शायद परियोजना है इनकी, डिस्ट्रिक्ट वगैरह मुरादाबाद है। तो फिलहाल के लिए आज का वीडियो बस इतना ही। अगला वीडियो सुबह आने वाला है, उसका जरूर आप लोग इंतजार करना। सुबह देखते हैं क्या बड़ी खबरें निकल के आ रही हैं। धन्यवाद दोस्तों।